हत्या के मामले में दोषी करार बरवाला के संतलोक आश्रम संचालक रामपाल सहित पंद्रह दोषियों को सजा सुना दी गई है। हिसार की विशेष अदालत ने उम्र कैद की सजा सुनाई। उन पर दो दो लाख रुपए और पांच हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। ये सजा बरवाला के सतलोक आश्रम में चौदह नवंबर 2014 को चार महिला और एक बच्चे की हत्या के मामले में सुनाई गई है। कोर्ट ने हत्या के दो मामले में रामपाल सहित तेईस लोगों को 11 अक्टूबर को दोषी करार दिया था। सजा सुनाने के लिए अदालत में सुनवाई करीब 11 बजे शुरू हुई। सजा सुनाए जाने के समय अदालत में रामपाल और अन्य चौदह दोषियों को भी लाया गया था। तो वहीं हत्या के दूसरे मामले में सजा 17 अक्टूबर को सुनाई जाएगी। दोषी करार लोगों में रामपाल का बेटा बिजेंद्र उर्फ वीरेंद्र और भांजा जोगेंद्र उर्फ बिल्लू शामिल है। रामपाल के आश्रम की महिला विंग की प्रमुख रही बबीता, उसकी बहन पूनम, मौसी सावित्री भी इनमें शामिल हैं। सजा सुनाए जाने के मद्देनजर शहर और आसपास के क्षेत्र में कड़ी सुरक्षा है। पुलिस और अर्धसैनिक बलों के जवान सेंट्रल जेल और एक और शहर के चप्पे चप्पे पर तैनात हैं।